हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। डेस इन्वेस्टर हम लोगों को जैसा कि फ्राइडे को देखने को मिला था, काफ़ी ज़्यादा मार्केट में गिरावट थी, पर उसके अंदर भी कुछ कंपनियां बहुत अच्छा परफॉर्म की और ओवरऑल तो मार्केट पूरी डाउन ही रही है। कुछ अच्छा परफॉर्म करने का मेरा मतलब है कि अपना ट्राइडेंट अच्छा दिया है और इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस भी अच्छा परफॉर्म किया है, और भी बहुत सी कंपनियां थी। मुख्य रूप से क्योंकि हम लोग इनको मॉनिटर करते हुए आ रहे हैं तो मैं इन्हीं दो को नाम गिनाऊंगा, क्योंकि हम लोगों ने इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस को डिस्कस कर लिया है। ट्राइडेंट का भी टारगेट हिट हो गया है, पर अभी भी ऐसा कुछ उसमें रहता नहीं है कि आपको कुछ नया भी एक्सप्लेन करने को, तो हम उसको नहीं डिस्कस कर रहे हैं। और अगर आपको कुछ और उसमें जानना है तो आपको यहाँ पे वीडियो मिल जाएगी, ये रही ट्राइडेंट वाली, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं, इसको आपको थोड़ा और आइडिया लग जाएगा। बाकी नेशनल एल्युमिनियम का देखिए ट्रेस, हम लोगों ने जो सपोर्ट आपको दिया था जब ये इतना फॉल होने से पहले, वो एट्टी सिक्स रुपीज़ का था, ठीक है। तो हम लोगों को अभी भी एक सही रेंज में एट्टी एट रुपीज़ वाली जो रेंज है वो भी एक अच्छा यहाँ पे बाई करने को मिल जाता है। हाँ, मैंने थोड़ा अब इसमें बाई करने की पोजीशन क्योंकि बिलो आ रखी है तो और अच्छा प्राइस यहाँ पे पोजीशन मिल जाता है। पर मेरा उन सभी लोगों के लिए कहना रहेगा कि जो उन लोगों ने, क्योंकि काफ़ी हाई पे बाई कर रखा है, कमेंट में भी बहुत लोग बताते हैं कि सर हमने ऊपर पे ले रखा है तो क्या करें। तो यहाँ पे ट्रेडर्स आपको एवरेज करने का मौका है, आप एवरेज कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी की कंडीशन मैंने आपको बहुत बार एक्सप्लेन किया है, आपको पता ही है बहुत बेहतरीन इसकी कंडीशंस आ जाती हैं। तो अभी सेल पे बात करेंगे, सेल का भी वही था, एक सौ तीन रुपये के अराउंड अभी आ रखा है। मैंने आपको एक सौ एक रुपये से एक सौ तीन रुपये, एक सौ पाँच रुपये के अराउंड इसमें एंट्री के लिए बताया था। तो अभी आपके लिए और भी अच्छा मौका है, वही लेवल आ रखे हैं एंट्री लेने के लिए। तो इसी को अपडेट लेते हैं, इसी को समझते हैं, इसकी कंडीशंस को समझते हैं, कहाँ पे एंट्री लेना है और क्या फिर टारगेट लेके चल सकते हैं, क्या इसमें होल्ड जो ऊपर पे कर रखे हैं उनको भी एवरेज करना चाहिए, वो भी आपको यहाँ पे पता लग जाएगा। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो चैनल पे नए हो नोटिफिकेशन बेल भी ऑल पे रखें ताकि उनको आने वाले जो नेक्स्ट अपडेट रहेंगे वो भी आपको मिलते रहेंगे। जिन लोगों ने टेलीग्राम पे ज्वाइन कर रखा है बहुत बहुत थैंक यू. ट्रेस यूट्यूब पे पता नहीं क्या चीज़ का इशूज़ चल रहे हैं, इसकी वजह से कोई भी ज्वाइन करता है उसका मतलब ज्वाइन नहीं हो रहा है। तो मैं हो सकता है मैं इस बार जो है आपको एक यूपीआई एड्रेस दे सकता हूँ जिसकी वजह से जिससे आप इसमें पेमेंट कर सकते हैं गूगल पे द्वारा, और उसके बाद आप टेलीग्राम पे भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं और कम्युनिटी पोस्ट में जैसा कि आप पूछते हैं उस तरीके से भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मैं हो सक मैं टेलीग्राम पे भी अपना वो जो यूपीआई एड्रेस है वो पोस्ट कर दूंगा, और आपका कुछ भी ऐसा नहीं है कि कुछ ज़्यादा ही वहाँ पे पेमेंट का हो जाएगा। यहाँ पे एक सौ साठ है, आप वहाँ पे वन फिफ्टी भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से, और उसके बाद वन महीने तक का आप उसमें ऐड हो जाएंगे और वन महीने तक आप इसमें क्वेश्चन का जो भी है आदान प्रदान आपको जो भी चाहिए, जिस भी शेयर से चाहिए वो आपको हेल्प मिल जाएगा। चलिए अभी हम लोग बात करते हैं इस शेयर पे, सेल पे। अच्छी कंपनी है, बेहतरीन कंपनी है, डिविडेंड भी अच्छा प्रोवाइड करती है, फाइनेंशियल कंडीशंस भी बेहतर है। फिलहाल जो मार्केट का डाउन रहा है उसी में सभी सभी समाये हुए हैं और सभी को झटका यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है। तो ये एक सौ तीन रुपये पैंसठ पैसे पे है। फरवरी टेन को नेक्स्ट अर्निंग results आने हैं। अर्निंग पर शेयर कंपनी की बेहतरीन है, अच्छी खासी मार्केट कैपिटल है। डिविडेंड जो अभी लास्ट टाइम प्रोवाइड किया था ट्रेस वो 5.6 का था और आप लोगों को पता है कि चार रुपये तक का इसने दिया था, ठीक है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए चार रुपये तक का था। अब तो दो दिन में इनकी पेमेंट भी आ जाएगी हमारे अकाउंट में। तो ये जो मतलब उसी के चलते भी आप कह सकते हैं एक तरीके से कि हाँ उसकी वजह से हमको ये गिरावट देखने को मिली है, ठीक है। पर ऐसा कुछ वो बात नहीं रहती है, आपको एक डिप मिल रही है वापस से। जब कंपनियां डिविडेंड पे करती हैं तो थोड़ा बहुत नीचे आती हैं, तो वो चीज़ भी आप समझ सकते हैं, तो उसका भी इस पर नेगेटिव रहा है। अर्निंग पर शेयर 3.45 की है। यहाँ पे अभी भी हमको जो वन ईयर के स्तर पे 122 परसेंट का रिटर्न प्रोवाइड कर रही है। कंपनी को जब मैंने आपको रिकमेंड किया था वो प्राइस अब देखिए जा चुका है, क्योंकि हम लोगों ने जब इसको लिया था ट्रेस तो ये तीस रुपये के अराउंड थी और उसके बाद से ही इसको मॉनिटर करते रहे। बहुत टाइम तक हम लोगों ने इसको तीस से लेके वापस थर्टी एट तक, तीस से फिर थर्टी एट तक का भी सफ़र हमने इसमें बहुत बार देखा है। और उसके बाद से अब देखिए अब काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मूव किया इसने। हम लोग 150 का भी टारगेट लेके चल रहे थे, वहाँ पे भी बहुत लोगों ने प्रॉफिट बुक किया। फिर बहुत लोग डिविडेंड के वजह से ही पड़े हुए हैं तो वो भी अपना इसमें बन के चल रहे हैं। फाइनेंसेस की बात करें टेस्ट तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। सेल की आप वेबसाइट से भी चेक कर सकते हैं कंपनी की डिटेल्स को, आपको स्क्रीनर पे भी मिल जाएगा, आप ट्रेडिंग भी पे बहुत सारे प्लेटफॉर्म है ट्रेस, कहीं से भी आप B S C N S C कहीं से भी डाटा चेक कर सकते हैं। बेहतर है company. All time high price की बात करें तो टू हंड्रेड नाइन्टी थ्री रुपीज़ तक जा रखी है। तो अभी भी एक तरीके से आपको अगर ये 104 103 रुपये के अराउंड मिलती है तो अभी भी आपको एक अंडर वैल्यू पे ही मिल जाता है और आपको ज़रूर से बाय करना चाहिए। पिछले 12 महीने की बात करें टेस्ट तो 613 परसेंट इसका प्रॉफिट ग्रोथ रहा है। सेल ग्रोथ भी 54.3 परसेंट बढ़ा है। क्वार्टर वाइज जो नंबर आए थे जून से सितंबर के हम लोगों ने डिस्कस कर रखे हैं, होगा तो मैं उसका वीडियो का लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। क्वार्टर टू के नतीजे हम लोगों ने एक्सप्लेन किए थे। 13.3 परसेंट का वहाँ पे भी नंबर का ग्रोथ था। बाकी रिटर्न ऑन एसेट कंपनी का बेहतर है, फेस वैल्यू 10 है, आर ओ ई अच्छा है, आर ओ सी भी बेहतर है, प्रमोटर्स की होल्डिंग के परसेंटेज भी बेहतर दिखते हैं, बुक की वैल्यू भी इसकी 128 है। तो मगर अगर आप करंट वैल्यू पे बाई भी करते हैं तो यहाँ पे कोई दिक्कत की बात नहीं रहती है। तो कंडीशन वाइज बात की जाए तो टेस्ट बहुत बेहतरीन है।
क्वार्टरली रिजल्ट अच्छे हैं, सी ए जी आर अच्छा है, डिविडेंड यील्ड अब थोड़ा बहुत मेंटेन करना शुरू किया है, पर यहाँ पे जो प्रोवाइड किया था लास्ट टाइम वो भी बेहतर नंबर थे। डेप्ट भी कंपनी के रिड्यूस हुए हैं। कॉन्स में भी आ जाता है कि अभी भी लाइबिलिटीज़ के पार्ट बड़े हैं और कैपिटलाइजिंग इंटरेस्ट कॉस्ट, ये सारी चीज़ें अगर कंपनी के नतीजे बेहतर आते हैं तो ये कौन से कोई दिक्कत नहीं पड़ने वाली है। पर हाँ, एक चीज़ है जो लास्ट थ्री ईयर में इसके प्रमोटर्स की होल्डिंग टेन परसेंट डिक्रीज हुई है, पर स्टिल एक बड़ा परसेंट अभी भी सिक्सटी फाइव परसेंट बड़ा नंबर आ जाता है। तो इस हिसाब से फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी है। चार्ट पे बात कर लेते हैं तो ये देखिए ट्रेस, अगर आपको इसको खरीदने के लिए जाना है तो आप इसको एक सौ नौ रुपये, क्योंकि ऑलरेडी इसने सपोर्ट वन को ब्रेक कर दिया है, तो आप इसको करंटली लेवल पे भी बिल्कुल बाई करने के लिए जा सकते हैं। और अब जो सपोर्ट इसमें मिलता है वो नाइन्टी एट रुपीज़ सिक्सटी पैसे पे, जैसे कि मैं आपको बता रहा था। और अब आपको इसको अगर खरीदने के लिए बेहतर रेंज चाहिए तो इससे बेहतर रेंज अब कोई नहीं मिल सकती, क्योंकि ऑलरेडी आपको सपोर्ट वन से ये बिलो मिल रहा है। और मैंने आपको जब भी बाई करने का बोला है कि मैं कहता हूँ कि जितना ज़्यादा सपोर्ट लेवल के पास रहे उतना बेहतर है। तो फिलहाल ये तो सपोर्ट लेवल से भी नीचे आ रखा है, तो आप इसको करंट लेवल पे भी बाई करते हैं तो बहुत बेहतर यहाँ पे मिल जाता है। मतलब नाइन्टी एट नाइन्टी नाइन से आप लेके इसको one hundred six rupees one hundred eight तक भी जाते हैं तब भी बहुत बेहतरीन यहाँ पे प्राइस यहाँ पे आ जाता है। और उसी के साथ ही आप इसको बाई करने के बाद टारगेट आप फॉलो अप करके चल सकते हैं। पहला टारगेट 127 का हो जाएगा, सेकंड टारगेट यहाँ पे हो जाएगा ट्रेस 139 का। फिलहाल कंपनी ने 20 हो सकता है मंडे को और डिप मिले तो आप इसको 98 रुपीज़ तक के भी जा सकते हैं खरीदने के लिए। जिन लोगों ने ऊपर पे बाई कर रखा है वो डिविडेंड तो मिलेगा ही उनको, अब मतलब पेमेंट आ जाएगी अकाउंट में, और उसके बाद ही आप इसको और भी इसमें होल्ड करके चल सकते हैं और वापस से ये जो टारगेट्स हैं उनको फॉलो करके चल सकते हैं, क्योंकि डिविडेंड देने के बाद हो सकता है थोड़ा बहुत ऑलरेडी इतना डिप आया है, अगर थोड़ा और भी जाना होगा तो वो 98 तक का जा सकता है। यही था total update steel authority of India पे। Thanks for watching इस वीडियो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट एक साथ नेक्स्ट वीडियो में।